नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. शनिवार के दिन विशेष तौर से शनिदेव की आराधना होती है, लेकिन इस दिन अगर हनुमान जी की आराधना की जाए तो शनिदेव की कृपा यूं ही मिल जाती है और शनिदेव अपने भक्तों को कभी कोई कष्ट नहीं देते। इस कलयुग में हनुमान जी एकमात्र ऐसे देव हैं जो अपने भक्तों की हर इच्छा भी पूरी करते हैं और वो इस समय धरती पर विचरण भी कर रहे हैं। अगर आपकी कुंडली में शनिदेश दोष है या फिर आपको लगता है जीवन में बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, तो शनिवार के दिन कुछ विशेष उपाय करके आप अपने जीवन को बेहतर कर सकते हैं, समस्याओं से मुक्ति पा सकते हैं। तो शनिवार के दिन कैसे हनुमान जी को मनाएं कि आपके जीवन के हर कष्ट ही दूर हो जाए, आज हम आपसे यही तो साझा करेंगे। देखिए, सबसे पहली बात तो हनुमान जी को मनाना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। हनुमान जी एक पान के बीड़े से भी खुश हो जाते हैं और दो तुलसी के पत्ते से भी खुश हो जाते हैं। बस ज़रूरत है दिल से उन्हें पुकारने की, और ये पुकार सिर्फ आपकी ही सुनेंगे। कैसे, आज हम यही तो आपको विस्तार से बताएंगे। देखिए, सबसे पहली बात, एक छोटा सा उपाय आपके जीवन को बदल सकता है। शनिवार के दिन एक बड़ का पेड़ का एक पत्ता तोड़कर ले आइए। बरगद का पेड़ आपको पता होगा। इसको साफ पानी से धो लें। अब इस पत्ते को हनुमान जी के चरणों में रख दें और इस पर केसर अगर आपके पास है, नहीं तो कुमकुम से, केसर है तो उसमें दो बूंद पानी डाल के उसको गीला करके उससे लिखें, या फिर कुमकुम से लिखें श्री राम। इस पत्ते को हनुमान जी के चरणों में रख दें और बाद में उठाकर अपने पास सुरक्षित रख लें। धन की परेशानी समाप्त होती है। अगर शत्रु विरोधी ज़्यादा परेशान करे तब नियमित रूप से आप अगर हनुमान जी के चरणों में लाल गुड़हल का पुष्प अर्पित करें तो आपके शत्रु विरोधी आपको चाहकर भी परेशान नहीं करते। वैसे तो एक खास उपाय ऐसा होता है जो आपके शनि दोषों को समाप्त करता है। ऐसा मान्यता है, अगर शनिवार के दिन आप एक सरसों के तेल का दिया और एक नारियल लेके हनुमान जी के मंदिर में जाए, नारियल को अपने सर से सात बार उतार ले और फिर हनुमान जी के मंत्र का जप करें। ओम रामदूताय नमः, ओम रामदूताय नमः, और इसके बाद नारियल को हनुमान जी के चरणों के आगे फोड़ दे। इसके बाद आप इसको प्रसाद के रूप में सबको बांट दें। यकीन मानिए, जीवन में कैसा भी कठिन समय हो, उन कठिन समय से आपको बाहर निकलने में मदद मिलती है।
वैसे तो हनुमान जी को बूंदी का लड्डू या बूंदी का प्रसाद बहुत पसंद है। अगर बूंदी के लड्डू के साथ दो तुलसी के पत्ते रखकर आप हनुमान जी को अर्पित करें तो धन की समस्या दूर हो जाती है। अगर बूंदी का लड्डू अर्पित ना कर सके तो चना और गुड़ का ही भोग लगा दे, इससे हर संकट ही समाप्त हो जाते हैं। अब मान लेते हैं चना आपके पास भिगोया हुआ नहीं है तो ऐसे में सिर्फ गुड़ की डली का भी भोग लगा सकते हैं। हनुमान जी को इस दिन अगर शनिवार के दिन आप शाम के समय हनुमान जी के मंदिर में जाकर विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए विशेष उपाय करें तो उससे भी आपको लाभ मिलते हैं। देखिए, सबसे खास क्या होता है, अगर शाम के समय हनुमान जी के मंदिर में सरसों का तेल का मिट्टी का एक दिया जलाएं, उसमें दो साबुत लौंग डाल दें और हनुमान जी के सामने बैठकर हनुमान चालीसा पढ़ें तो आपके जीवन के हर कष्ट ही दूर हो जाते हैं। लेकिन विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए, जैसे आपको नौकरी की प्राप्ति चाह करनी है, आपको जीवन में सुखों को भोगना है, आप चाहते हैं आपका जॉब मिल जाए, आप चाहते हैं आपके घर में बरकत हो, तो तुलसी के पत्ते की माला आप हनुमान जी को पहनाइए तो इससे आप बना सकते हैं। तुलसी के हर एक पत्ते पर डंठल होता है थोड़ा थोड़ा ना, लाल धागा के सहारे बांध बांध कर माला बनाकर हनुमान जी को पहना दें, हर कष्ट से मुक्ति मिल जाएगी। तो हनुमान जी को मनाना तो आसान है, क्योंकि छोटे से उपाय से भी हनुमान जी प्रसन्न हो जाते हैं। तो अगर कभी-कभी क्या होता है, हनुमान जी विशेष आप मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए भी हनुमान जी के शरण में आते हैं, तो उस विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए एक छोटा सा उपाय करें। एक लाल धागा, मौली धागा लेकर हनुमान जी के मंदिर में जाएं। वैसे आप उनको जनेऊ भी अर्पित कर सकते हैं, हन या तो लाल धागा अर्पित करें या जनेऊ। जनेऊ अर्पित करेंगे तो हनुमान जी को पहना दीजिए और लाल धागा जब अर्पित करें तो इसको उनके चरणों में रखकर प्रसाद के रूप में अपनी कलाई में बांध लें। हर बाधाओं से, संकटों से, दुर्घटना योगों से सुरक्षित बने रहेंगे और हर कार्य में भी आपको सफलता मिलेगी। अगर लगता है आपको कि जीवन में हर जगह सिर्फ अपयश मिल रहा है, सम्मान नहीं मिल रहा, हर काम में निराशा मिल रहा है, आपको लगता है जैसे सब कुछ आपके हाथों से खोसा जा रहा है, अब ऐसे में क्या करेंगे? ऐसे में इस शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष का कम से कम हरे रंग का पत्ता देखकर ग्यारह पत्ता ले आए। अब इस पत्ते को आप धो लें और इस पर आप सिंदूर के सहारे लिखिए राम और इसका माला बनाइए, हनुमान जी को पहना दें।
याद रखिएगा कि ये जो पत्ते हैं बिल्कुल सुंदर सा खूबसूरत टूटा फूटा हुआ ना हो और उनको पहना दीजिए। जब आप अष्टगंध या कुमकुम से राम लिखकर उनको पहनाइएगा श्री राम, तब हनुमान चालीसा का पाठ कीजिएगा और अपनी मनोकामना कहिए। कुछ ही दिनों में आपके कितना भी परेशानी हो, कितने भी क्रूर ग्रह की पीड़ाएं हो, वो समाप्त हो जाती है। और अगर कर्जों से परेशान हैं तब शनिवार की शाम मीठा पान का बीड़ा हनुमान जी को अर्पित करें और उनसे प्रार्थना करें कि कर्जों से प्रभु मुक्ति दिलाइए। कुछ ही दिनों में आपको कर्जों की समस्या से मुक्ति मिल जाएगी। ये मीठा पान का बीड़ा आप खुद भी बना सकते हैं या पान के दुकान वाले से भी ले सकते हैं। उनको कहिएगा भगवान को चढ़ाना है और इसमें चूना और जर्दा वगैरह मत डलवाइएगा। इसमें आप लौंग, इलायची वगैरह डलवा सकते हैं, उन्हें अर्पित करें। मंगलवार के दिन शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए हनुमान जी के शरण में आना ही चाहिए, लेकिन भूल कर भी काले कपड़े मत पहनिएगा, क्योंकि मंगलवार के दिन काले कपड़े पहनने से शनिदेव नाराज होते हैं और शनिवार के दिन लाल कपड़े पहनने से शत्रु विरोधी बढ़ते हैं। याद रखिए, तो भूल कर भी लाल कपड़े मत पहनिएगा शनिवार के दिन। दूसरी बात, जीवन में जब लगे हर जगह हार मान गए हैं, तब शाम के समय अपने घर में आप लौंग और कपूर जलाइए, आपकी मर्जी जितना जलाना है। अब इसको पूरे घर में आप इसकी धूप दिखाइए। फिर जब वो शांत हो जाए तब इसका जो राख है किसी पानी में मिलाकर अपने घर के दरवाजे पर डाल दीजिएगा। शाम के समय नहीं डालना है, ये आपको अगले दिन डालना है। ऐसा करने से निगेटिव एनर्जी समाप्त हो जाती है। तो इस तरह से आप हनुमान जी को मनाइए। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। हर हर महादेव।